आज मैं आपके साथ व्रत की एक ऐसी मज़ेदार रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे हमने बनाया है कच्चे आलू से। फटाफट से बनने वाली रेसिपी है, आप एक बार इसे ज़रूर से ट्राई कर कर देखिए और इसी के साथ हम व्रत वाली चटनी भी बनाने वाले हैं। तो मैं वर्षा भावसार, Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आज की ये रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए बनाते हैं व्रत का नाश्ता। अब इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं दो आलू। तो ये जो आलू है मीडियम साइज़ के हैं, साथ ही आलू पूरी तरह से कच्चे हैं। बस एक बार मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम यहाँ पर कोई एक बड़ा बर्तन ले लेंगे और ग्रेटर की हेल्प से आलू को ग्रेट करेंगे। तो जो मीडियम होल वाला ग्रेटर होता है ना, बस उसी से हमें यहाँ पर इन्हें ग्रेट करना है। तो जैसा कि फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर आलू का छिलका नहीं निकाला है, छिलके सहित ही मैं इसे ग्रेट कर रही हूँ। लेकिन आप चाहें तो छिलका निकाल सकते हो, लेकिन अगर बिना छिलका निकाले इसे ग्रेट करेंगे ना तो जो हमारा ये नाश्ता है बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा नमक। तो नमक हमने यहाँ पर आधे चम्मच डाला है और नमक डालकर एक बार इन्हें बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। आप सभी जानते हैं आलू में पानी बहुत अधिक मात्रा में होता है, तो नमक डालकर हम इसे कुछ देर के लिए छोड़ देंगे ताकि इसमें जितना भी पानी हो वो रिलीज़ हो जाए। चलिए अभी हम इसे साइड में रख देते हैं और इसके लिए बना लेते हैं बढ़िया सी चटनी। तो इसके लिए ग्राइंडिंग जार में हम डाल देते हैं आधा कप धनिया, इसे मैंने बढ़िया से वॉश कर लिया है। और इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ी सी पुदीने की पत्तियाँ। दो हरी मिर्च ली है तो इसे भी काटते हुए इसमें डाल देते हैं। तो अगर आप व्रत में पुदीना नहीं खाते हो तो पुदीने की पत्तियों को आप स्किप कर सकते हो। अब इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी भुनी हुई मूंगफली यानी रोस्टेड पीनट और एक से दो चम्मच हम डाल देंगे दही। तो दही हमें यहाँ पर खट्टे नहीं लेना है, फ्रेश दही का यूज़ कीजिए। और इसी के साथ थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा जीरा और आधा नींबू का रस भी इसमें डाल देंगे। तो ये जो चटनी है बहुत ही कम मसालों के साथ हम बना रहे हैं। वैसे इसमें से आप और कोई मसाले नहीं खाते हो तो उसे आप हटा भी सकते हो। थोड़ा सा पानी डालकर इन सभी चीज़ों को हम बढ़िया से पीस लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हो ना क्या बढ़िया सा कलर आया है। साथ ही जो इसकी कंसिस्टेंसी है बिल्कुल परफेक्ट है। तो इस मज़ेदार चटनी को आप बस एक बार बनाकर रख लीजिए और फ्रिज में आप इसे पूरे नौ दिन तक स्टोर कर कर रख सकते हो और किसी भी स्नैक्स के साथ इसका मज़ा उठा सकते हो। तो यहाँ पर देखिए आलू को रखे हुए भी थोड़ा समय हो चुका है और आप देख सकते हो ना इसमें कितना सारा पानी निकल गया है। तो अब हम क्या करते हैं, हाथों से निचोड़ते हुए इसके सारे पानी को अलग कर लेंगे। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम यहाँ पर कच्चे आलू का नाश्ता बना रहे हैं ना। तो फ्रेंड्स केवल इसके पानी को निचोड़िए, इसे वॉश बिल्कुल भी नहीं करना है।
तो चलिए आगे देख लेते हैं इसके लिए हमें और क्या-क्या चाहिए। तो मैंने यहाँ पर लिया है भिगोया हुआ साबूदाना। आप देख सकते हो ना, ये जो साबूदाना है बिल्कुल छोटी साइज़ का है, यानी ये जो साबूदाना है बिल्कुल मोतियों की तरह छोटी साइज़ का होता है। आप चाहें तो यहाँ पर बड़ा साबूदाना भी ले सकते हो। तो आप बड़ा साबूदाना ले रहे हो तो कम से कम दो घंटे के लिए इसे भिगो कर रखें, लेकिन ये जो छोटे साइज़ का होता है ना, आधे घंटे में ही भीग कर तैयार हो जाता है और बहुत ही बढ़िया से कुक भी हो जाता है। तो इसे मैं डाल रही हूँ यहाँ पर एक कटोरी भरकर, और इसी के साथ आधी कटोरी हम यहाँ पर डाल देते हैं रोस्टेड पीनट पाउडर, यानी सिकी हुई मूंगफली का पाउडर। और इसी के साथ दो चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे राजगिरे का आटा। इसकी जगह आप यहाँ पर सिंगाड़े का आटे का भी यूज़ कर सकते हो। थोड़ा सा डाल देते हैं नमक। तो नमक बिल्कुल ध्यान से डालिए क्योंकि आलू में भी पहले ही हम नमक का यूज़ कर चुके हैं। एक चम्मच यहाँ पर डाल देते हैं जीरा, और इसी के साथ थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर भी डाल देते हैं ताकि अंदर से बढ़िया सा चटपटा सा लगे। दो हरी मिर्च ली है जिसे बिल्कुल बारीक काट लिया है, और थोड़ी सी हम यहाँ पर डाल देते हैं बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। अब इन सभी चीज़ों को हम यहाँ पर बढ़िया से मिक्स करेंगे और इसका हमें यहाँ पर डो लगाना है, लेकिन डो लगाने के लिए पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि आलू में ऑलरेडी पानी होता ही है। साथ ही हमने यहाँ पर भिगोए हुए साबूदाने का भी यूज़ किया है। तो बस कुछ देर आप इसे इसी तरह से बढ़िया से मसलते हुए ही मिक्स कीजिए ताकि साबूदाना, आलू, मूंगफली का दाना और राजगिरे का आटा जो हमने डाला है ना, बढ़िया से मिक्स हो जाए। तो फ्रेंड्स, पहले मैं यहाँ पर नींबू का रस डालना भूल गई थी, इसलिए मैं यहाँ पर अभी इस समय आधा नींबू का रस भी डाल रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए सभी चीज़ों को मैंने बढ़िया से मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा ढीला सा इसका डो लगकर तैयार हो चुका है। तो ये बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रहेगा, हल्का सा लूज़ ही रहेगा। अब एक बार थोड़ा सा हाथों को तेल लगाकर चिकना कर लेते हैं ताकि हाथों पर ये चिपके नहीं। और छोटी-छोटी अब हम यहाँ पर इसकी बॉल बना लेंगे और इसे टिकिया का शेप दे देंगे। ये देखिए, तो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं और थोड़ा छोटा साइज़ का ही बनाएंगे ताकि दिखने में भी सुंदर लगे। तो यहाँ पर देखिए क्या बढ़िया लग रहा है, कोई देखकर कह भी नहीं सकता कि हमने इसमें कच्चे आलू का यूज़ किया है। तो अगर आपके पास इतना समय नहीं है या फिर आप आलू को बॉईल करना भूल गए हो तो फटाफट कच्चे आलू का इस नाश्ते को आप बना सकते हो। तो जो व्रत नहीं करते हैं ना, वो भी इसे बड़े ही शौक से खाएंगे क्योंकि बहुत ही चटपटा सा ये नाश्ता लगता है। तो बस जो बाकी बची हुई टिकिया है वो भी मैंने यहाँ पर इसी तरह से बनाकर तैयार कर ली है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बारी है इन्हें फ्राई करने की। तो इन्हें फ्राई करने के लिए तेल को हमें यहाँ पर अच्छे से गर्म करना है। ठंडे तेल में हम इसे नहीं डालेंगे क्योंकि ये जो नाश्ता है ना, कच्चे आलू से हम बना रहे हैं। तो व्रत के दिनों में अगर आप भी साबूदाना की खिचड़ी खाकर बोर हो गए हो तो इस रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक अभी से कर दीजिए। अब डालने के बाद कुछ देर हम इसे इसी तरह से फ्राई होने देंगे और इसके बाद हम इनकी साइड चेंज करेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। डालते समय गैस का फ्लेम आप हाई रखिए और जब थोड़े से फ्राई हो जाते हैं इसके बाद गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिए और धीमी धीमी आंच पर दोनों तरफ से अलट पलट करते हुए हम इन्हें बढ़िया से फ्राई करेंगे जब तक जो इनका कलर है ना बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन सा नहीं हो जाता।
और बाहर से अच्छे से क्रिस्पी नहीं लगने लग जाते। तो आप देख सकते हो ना फ्रेंड्स, तेल में क्या बढ़िया से फ्राई हो रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी Navratri का व्रत करते हो तो प्लीज़ कमेंट कर कर बताइए कि व्रत में आप और क्या-क्या बनाते हो। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, बढ़िया सा कलर आ चुका है और लग रहे हैं ना बहुत ही क्रिस्पी और एकदम गोल्डन ब्राउन कलर का हमने इन्हें किया है। तो चलिए इन्हें तेल में से बाहर निकाल लेते हैं और जो बाकी बचे हुए हैं वो भी हम यहाँ पर इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही मज़ेदार और एकदम क्रिस्पी टिकिया बनकर बिल्कुल तैयार है। तो ये गर्मा गर्म क्रिस्पी क्रिस्पी व्रत की टिकिया को आप ऐसे भी खा सकते हो या फिर जो हमने मज़ेदार चटनी बनाई है ना उसके साथ भी आप इसे बड़े मज़े से खा सकते हो। लेकिन आज तो मैं यहाँ पर आपको इसकी मज़ेदार सी चाट बनाना बता रही हूँ। तो आप ये मत सोचना कि हमने इसे कच्चे आलू से बनाया है तो ये अंदर से कच्चे रहेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बढ़िया से कुक हुए हैं ये। चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं मीठा दही। दही के अंदर थोड़ी सी शक्कर डालकर आप इसे बढ़िया से फेंट लीजिए। कोई भी चाट हो उसके अंदर अगर आप मीठे दही का यूज़ करते हो तो उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसी के साथ जो हमने यहाँ पर मज़ेदार सी हरी चटनी बनाई थी ना, ये भी इसके अंदर डाल देते हैं। और इसके ऊपर हम यहाँ पर थोड़े से सूखे मसाले छिटक देते हैं, जैसे भुने जीरे का पाउडर हुआ, लाल मिर्च पाउडर हुआ। और अब हम इसके ऊपर डाल देते हैं फलारी चिवड़ा। तो मेरे पास यहाँ पर ये छोटे वाले साबूदाने का चिवड़ा है जो होममेड है मेरा, मैंने घर पर ही बनाकर इसे तैयार किया है। तो इसकी रेसिपी अगर आपको चाहिए तो मेरे चैनल पर मिल जाएगी। और इसी के साथ हम यहाँ पर थोड़ा सा आलू के लच्छे वाला चिवड़ा भी डाल देंगे। तो जो भी आपके पास नमकीन हो व्रत वाली वो आप डाल सकते हो। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती भी डाल देते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, व्रत की बहुत ही बढ़िया मज़ेदार चाट बनकर बिल्कुल तैयार है। तो आज की ये छोटी सी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें।